Grand vitara dominion edition, आप बस इसके बेस वेरिएंट को छोड़ दीजिए, बाकी ऊपर के तीनों वेरिएंट्स में आपको डोमिनोन एडिशन मिलता है। चाहे आप डेल्टा लीजिए, चाहे आप जेटा लीजिए, या फिर आप चूज करिए अल्फा। लगभग सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ की एसेसरीज की एक प्रॉपर किट है जो आपको grand vitara के साथ अब फेस्टिव सीजन में मारुति फ्री ऑफ कॉस्ट आप कह लीजिए कि आपको दे रहा है। लेकिन ये ऑफर केवल अक्टूबर मंथ तक के लिए ही वैलिड है, उसके बाद नहीं। जो आप सामने देख रहे हैं ये इसका डेल्टा वेरिएंट है। बारह लाख बीस हजार रुपये ये गाड़ी आपको एक शोरूम में कॉस्ट करती है और इस प्राइस टैग में एक बहुत ही शानदार 1.5 लीटर का four cylinder natural aspirated petrol engine, cruise control, पांचों पैसेंजर के लिए adjustable headrest with three pointed seat belt, tint and telescopic steering wheel में adjustment with mounted controls, seven inch touchscreen infotainment system, ऐसे मल्टीपल फीचर्स आपको ऑफर कर देता है जो पूरी तरीके से इस वेरिएंट को वैल्यू फॉर मनी बनाता है। जो आपको एडिशनल किट मिलनी है, मतलब जो आपको डोमिनोन एडिशन में एसेसरीज मिलनी है, उसकी प्रॉपर लिस्ट आपको वेरिएंट वाइज अपने स्क्रीन के ऊपर दिख जाएगी। आप आराम से पॉज करके उसे तसल्ली से पढ़ लीजिएगा कि आपको क्या-क्या चीज़ें मिलेंगी। फुटस्टेप मिलेंगे, डोर वाइजर्स मिलेंगे, मैटिंग्स मिलेंगी और भी ऐसी मल्टीपल चीज़ें हैं जो आपको वहां पर ऑफर की जाती हैं। इसीलिए मैंने डेल्टा उठाया, बेस वेरिएंट कह लीजिए आप डोमिनोन एडिशन के हिसाब से, और यहाँ आपको वो सारे फीचर्स मिलते हैं कि मैक्सिमम बायर्स को ऊपर वाले वेरिएंट्स में स्विच नहीं होना पड़ेगा तब तक जब तक आप एक सनरूफ के बहुत बड़े फैन नहीं हैं। बाकी सब कुछ आपको यहाँ पर मिलेगा। तो एक एक करके बात करते हैं कि आपको यहाँ पर क्या कुछ मिलने वाला है। सबसे पहली चीज़ तो अगर आप सामने देखेंगे तो बहुत ही बोल्डर सी प्रेजेंस grand vitara डेफिनेटली देती है। क्रोम का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल आपको सामने ग्रिल के ऊपर देखेगा। इसके बेस वेरिएंट से लेकर टॉप वेरिएंट तक सेम ग्रिल हर कस्टमर के लिए रखी गई है। तो सामने अगर आप देखेंगे बहुत ज़्यादा आउटलाइंस में क्रोम का इस्तेमाल, बीच में ग्लॉसी नेक्सा की वेवी ग्रिल, नीचे सिल्वर कलर की स्किड प्लेट और ऊपर वही नेक्सा के सिग्नेचर डीआरएल्स और टर्न सिग्नल्स। प्रोजेक्टर में हाइलोजन हेडलैम्प्स हैं जो आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। साइड प्रोफाइल की ओर आप पर स्विच होंगे तो यहाँ से आपको grand vitara की ओवरऑल प्रेजेंस का आइडिया लगता है। गाड़ी डेफिनेटली काफ़ी बड़ी है, व्हील बेस बहुत अच्छा है 2600 mm का, और अगर आप यहाँ से ग्राउंड क्लियरेंस चेक करेंगे तो 210 mm, 210 mm का ग्राउंड क्लियरेंस grand vitara आपको ऑफर करती है। साइड में सबसे पहले नजर जाती है इन व्हील आर्चेस के ऊपर, क्लाइडिंग्स के ऊपर, यहाँ जो आपके रनिंग बोर्ड के ऊपर क्लाइडिंग्स है इनके ऊपर सटल और सुंदर फील होती है। ब्लैक पेंटेड आपको इस तरीके से नॉर्मल स्टील व्हील यहाँ पर मिलते हैं 17 इंचेस के। अपोलो के टायर्स है, प्रॉपर टायर सेक्शन दो सौ पंद्रह साठ आर सेवनटीन सत्रह। आगे और पीछे यानी फोर व्हील में आपको प्रॉपर डिस्क ब्रेक्स यहाँ पर मिलती हैं और आपको इनके साथ सिल्वर कलर के व्हील कवर्स जो हैं वो डेफिनेटली प्रोवाइड करवाए जाते हैं।
अब आप अगर यहाँ पर चेकआउट करेंगे तो सबसे पहले बॉडी कलर डोर हैंडल्स मिलते हैं और कीलेस एंट्री के लिए रिक्वेस्ट सेंसर आपको दोनों साइड मिलेगा, ड्राइवर और को ड्राइवर। ORVM आप इलेक्ट्रिकली एडजस्ट और फोल्ड कर सकते हैं। इसी के ऊपर टर्न इंडिकेटर माउंटेड है। विंडो के नीचे की बैट लाइन ऑल ब्लैक और यहाँ पर अगर आप चेकआउट करेंगे बी पिलर के ऊपर ब्लैक सैश टेप, ऊपर शार्क फिन एंटीना और यहाँ पर अगर आप देख रहे हैं इसके सी पिलर के ऊपर जो आर्च है वो थोड़ा सा आपको सिल्वर फिनिश के साथ मिलता है, जो कि डेफिनेटली देखने में सुंदर लगता है और ये ग्लास एरिया भी काफी ज्यादा बढ़िया फील होता है। रेयर से अगर आप चेकआउट करें तो डेफिनेटली पीछे से भी grand vitara अपनी एक अच्छी प्रोफाइल जो है पूरी तरीके से प्रूव करती है। कनेक्टेड टेल लैंप्स एलईडी में आपको मिलते हैं, सेंटर में लोगो है, बीच में फिर grand vitara मेंशन किया गया है। माइल्ड स्मार्ट हाइब्रिड सिस्टम के साथ आती है तो उसकी प्रॉपर बैजिंग, कैमरा आपको इस वेरिएंट से मिल जाता है, लेकिन इसकी डायनेमिक गाइडलाइंस नहीं है, अभी मैं आपको चेक करवा दूंगा। स्पॉइलर सुंदर दिखाई देता है, हाई माउंटेड स्टॉप लैंप है, डिफॉगर्स आते हैं, वाइपर वॉशर नहीं आते। वर्टिकल तरीके से यहाँ पर आपको इस तरीके से टर्न सिग्नल्स, रिवर्स लैंप और रिफ्लेक्टर की प्लेसमेंट दिखती है। पीछे काफी बोल्डर सी स्किड प्लेट आपको सिल्वर कलर की मिलेगी और चार प्रॉपर पॉइंट्स आपके पास पार्किंग सेंसर्स के हैं। उसके बाद अगर आप यहां से इसके टेल गेट को ऑपरेट करें तो डेफिनेटली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बटन आपके पास है, पार्सल ट्रे आपको मिल जाती है, ट्रिम पूरी हार्ड प्लास्टिक से कवर्ड मिलती है, ग्रैब हैंडल आपको यहाँ पर प्रॉपर दिया गया ताकि आप इसे इजीली क्लोज कर पाएं और 373 लीटर का बूट स्पेस आपको grand vitara ऑफर करती है। साइड में इस तरीके से आपको थोड़े बहुत कभी स्पेस मिलते हैं। बूट में प्रॉपर आपको लैंप जो है वो यहाँ पर मिलेगा। एसेसरीज वगैरह यूज़ करने के लिए चाहे आपको टायर इन्फ्लेटर यूज़ करना पड़ जाए या वैक्यूम, उसके लिए 12 वोल्ट का पावर सॉकेट आपको मिल जाता है। इधर कुछ आपको इस तरीके से हुक्स जो है वो मिलेंगी, कभी स्पेस दोनों साइड है। नीचे जो है वो आपको यहाँ पर टूल किट और नॉर्मल इस तरीके से स्पेयर व्हील जो है ब्लैक कलर के स्टील व्हील के साथ वो मिलेगा। सेम साइज है जो कि हमने गाड़ी के साथ देखा आर सेवनटीन. चलिए अब जरा आप एक बार स्विच होइए पहले सेकंड रो में, यहाँ पर क्या कुछ है आपके कंफर्ट कन्वीनियंस के लिए पहले वो चेकआउट कराता हूँ, फिर हम आगे फीचर्स वगैरह की बात करेंगे, इंफोटेनमेंट सिस्टम, स्टीयरिंग व्हील, सब कुछ। डुअल टोन के कलर कॉम्बिनेशन, ब्लैक के साथ जिस तरीके से कॉफ़ी ब्राउन कलर का कॉम्बिनेशन बैठता है वो बहुत सुंदर लगता है। ये जो आप पोर्शन प्रॉपर चेकआउट कर रहे हैं फैब्रिक का इस्तेमाल किया गया यानी सॉफ्ट टच है। यहाँ पर क्रोम फिनिश के साथ डोर लीवर्स, अगेन ऊपर थोड़ी सी ग्लॉसी सिल्वर फिनिश का इस्तेमाल। यहाँ आपको स्पीकर की प्लेसमेंट, बढ़िया बॉटल होल्डर, एक लीटर की जो बिस्लेरी टाइप बॉटल्स होती हैं वो आराम से आएंगी और यहाँ आपको चाइल्ड सेफ्टी लॉक जो है वो मिल जाता है। सीट्स की अगर आप बात करेंगे तो अगेन फैब्रिक की सीट्स हैं, वही आपको हनीकॉम्ब टाइप पैटर्न यहाँ पर डेफिनेटली देखने के लिए मिलता है। सीट्स काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल और कुशनी फील होती ही हैं और 60-40 स्प्लिट डेफिनेटली आपको यहाँ पर मिलेगा। तीनों पैसेंजर्स के लिए आपको प्रॉपर एडजस्टेबल यहाँ पर हेडरेस्ट मिलते हैं और तीनों पैसेंजर के लिए आपको इस तरीके से 3 पॉइंटेड सीट बेल्ट्स मिलती हैं। आर्मरेस्ट जो है वो भी आपको यहाँ पर प्रॉपर मिलता है, आइसोफिक्स सीट्स के माउंट्स भी हैं। ये व्हील कवर्स यहीं पर पड़े हुए हैं जो मैं कह रहा था आपको टायर्स के साथ मिलते हैं। रेयर में एसी वेंट्स आते हैं, प्लस एक आपके पास सी टाइप और दूसरा जो है वो आपके पास यूएसबी ए टाइप का पोर्ट। यहाँ पर अगर आप चेकआउट करेंगे तो यूएसबी ए और इधर एक यूएसबी सी टाइप का चार्जिंग पोर्ट जो है वो आपको मिलता है और नीचे प्रॉपर स्पेस आपके पास है ताकि आप अपना फोन वगैरह वहां पर ईजिली रख पाएं।
साथ में ही बैठने के हिसाब से भी गाड़ी में आपको कोई स्पेस की कमी नहीं लगती। ऊपर अगर आप चेकआउट करेंगे रूफटॉप के ऊपर इस तरीके से फोल्डेबल ग्रैब हैंडल्स हैं, कोट हुक्स हैं, लैंप्स वगैरह जो रीडिंग लैंप्स हैं वो आपको हाइलोजन में देखने के लिए मिलेंगे। लैंप्स दोनों साइड दिए गए हैं, लेकिन इस साइड कोई कोट हुक जो है वो आपको ऑफर नहीं किया जाता। यहाँ से अगर आप चेकआउट करें तो गाड़ी का ओवरऑल डैशबोर्ड वगैरह का लेआउट वगैरह कुछ आपको ऐसा लगता है जो कि डेफिनेटली देखने में सुंदर लगता है। चलिए अब जरा हम चलते हैं एक बार इसकी ड्राइविंग सीट पर और वहाँ क्या कुछ आपको मिलता है जरा डिटेल से बताता हूँ। सबसे पहली चीज़ तो आप डैशबोर्ड वगैरह के लेआउट देखिए, जो इसकी इंफोटेनमेंट सिस्टम के पास ग्लॉसी फिनिशेज हैं वो सुंदर लगती हैं, जहाँ पर ब्राउन टोन का इस्तेमाल किया गया वो सुंदर लगता है। डैशबोर्ड वगैरह के ऊपर ब्लैक कलर का जो मटेरियल है वो काफ़ी ज़्यादा सुंदर फील होता है। डोर्स अगेन आपको डुअल टोन के साथ मिलेंगे। ये फैब्रिक वाला पोर्शन अगेन सॉफ्ट टच है, स्पीकर की प्लेसमेंट आपको मिलती है, क्रोम फिनिश के साथ डोर लीवर्स जो है वो आपको मिलते हैं। ORVM को इलेक्ट्रिकली एडजस्ट फोल्ड आप कर सकते हैं, सेफ्टी लॉक, मैनुअली लॉक या अनलॉक करने के लिए। चारों पावर विंडो ड्राइवर साइड वाली आपको one touch up and down मिलेंगी, यानी ऑटो एंटी पिंच के साथ। इधर आपके पास अगेन बॉटल होल्डर है, एक्स्ट्रा स्पेस आपके पास यहाँ पर है। सीटें मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी हैं, कंफर्टेबल है, अंडर थाई सपोर्ट अच्छा है। ड्राइवर के लिए आपको हाइट वगैरह का बेसिक मैनुअल एडजस्टमेंट मिल जाता है। तीनों पैडल के पास स्पेस अच्छा और फुटरेस्ट जो है वो भी आपको प्रॉपर यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। इधर अगर आप चेकआउट कर रहे हैं तो हेडलाइट लेवलर पांच लेवल तक का क्रोम फिनिश के साथ इस तरीके से engine start and stop button. इधर जो है वो गाड़ी का हुड और फ्यूल फिलिंग लिड खोलने के लिए आपको प्रॉपर स्लॉट्स यानी मिल जाते हैं। चलिए अब एक बार जरा आप अंदर स्विच होइए और यहाँ पर जब आप आते हैं तो सबसे पहले आप चेकआउट करिए जरा स्टीयरिंग व्हील। मैं एक बार पहले इग्निशन ऑन करता हूँ और जैसे ही आप इग्निशन ऑन करते हैं तो अच्छी एनिमेशंस वगैरह जो है वो आपको यहाँ पर प्रॉपर दिखती हैं, चाहे आप सामने क्लस्टर की बात करिए या फिर इंफोटेनमेंट सिस्टम की। अगर आप इस स्टीयरिंग व्हील की बात करेंगे तो डेफिनेटली ये थ्री स्पोक का स्टीयरिंग व्हील आपको यहाँ पर मिलता है। कोई लेदर रैप नहीं है, कोई फ्लैट बॉटम नहीं है, लेकिन टेलीफोनिक कंट्रोल्स आपके पास प्रॉपर हैं। ये कंट्रोल्स आपको मीडिया कंट्रोल्स मिलते हैं जो कि आपके इस टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम से बेस्ड रहेंगे और क्रूज कंट्रोल का सेटअप यहाँ पर। स्टीयरिंग में एडजस्टमेंट जो है वो आपको टिल्ट और टेलीस्कोपिक दोनों टाइप का यहाँ पर मिल जाता है, जो कि एक एडवांटेज है। एक बार पहले डोर क्लोज कर लेते हैं वरना ये बीप करता रहेगा। सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है जो आपको सामने मिलता है। यहाँ पर अभी मैंने गाड़ी का हुड खोला तो वो आपको प्रॉपर एक नोटिफिकेशन दे रहा है कि आपने गाड़ी का हुड खोल दिया है। इधर आपको टैकोमीटर, स्पीडोमीटर, कूलेंट और फ्यूल की गेज जो है वो सब मैनुअल बेस्ड यहाँ पर मिलती है, एनालॉग बेस्ड। उसके बाद ये जो आपका सेवन इंचेस का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम है ये बढ़िया काम करता है। साइज ज़रूर छोटा है गाड़ी के हिसाब से अगर आप देखें, लेकिन हमने ये गाड़ी की और मारुति की और गाड़ियों में भी देखा है, बढ़िया तरीके से काम करता है। उससे रिलेटेड डेफिनेटली यहाँ पर कोई कंप्लेन आपको बिल्कुल भी यहाँ पर फील नहीं होने वाली। वायरलेस एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं, अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं। क्विक एक्सेस हब आपको मिलता है, तो मल्टीपल चीज़ें हैं जो आप कस्टमाइज कर पाएंगे। बढ़िया एसी वेंट्स।
साइड में यहाँ पर आपको सेंटर में इस तरीके से यहाँ पर हैजार्ड के लिए स्विच मिल जाता है। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल, गाड़ी का इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी को इनेबल डिसेबल करने के लिए idle stop and go, 12 volt का पावर सॉकेट, और इधर जो है वो आपको यूएसबी ए टाइप का पोर्ट मिलता है। आगे कोई सी टाइप का लिए चार्जिंग पोर्ट आपको नहीं दिया गया। बढ़िया स्टोरेज अपना फोन वगैरह रखने के लिए। 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन आपको यहाँ पर मिलता है। साइड्स में भी इस तरीके से जो है वो ब्राउन टोन का इस्तेमाल किया गया है। थोड़ा बहुत कप होल्डर्स और छोटा कबी स्पेस आपके पास यहाँ पर है। आर्मरेस्ट आपको मिलता है जो कि आप स्लाइड कर सकते हैं, प्रॉपर सॉफ्ट टच लेदरेटेड है और बढ़िया स्टोरेज जो है वो भी आपको इसके अंदर देखने के लिए मिलेगा। Manually adjustable day and night IRVM आपके पास है। लैंप्स यहाँ पर आगे फ्रंट में भी आपको रीडिंग लैंप्स जो है वो हाइलोजन बेस्ड मिलने वाले हैं। सनग्लास होल्डर वगैरह आपको यहाँ पर नहीं मिलता। वाइजर की क्वालिटी ठीक है और यहाँ आपको बढ़िया वैनिटी मिरर जो है वो मिल जाता है। सेपरेट लाइट इसके लिए नहीं दी गई है। रूफटॉप के ऊपर फोल्डेबल ग्रैब हैंडल्स आपको मिलते हैं। सीट बेल्ट की हाइट जो है आप उसे एडजस्ट कर सकते हैं। ड्राइवर साइड में भी आपको यहाँ पर प्रॉपर वैनिटी मिरर जो है वो देखने के लिए मिलेगा। लाइट आपको यहाँ पर भी फिलहाल कोई ऑफर नहीं की गई। बाकी गाड़ी में स्पेस की कोई दिक्कत नहीं है। अंडर थाई सपोर्ट आपको अच्छा मिलता है। जब आप अपनी ड्राइविंग पोजीशन के लिए स्विच होते हैं तो भी आपके अननेसेसरी कहीं पर भी नीज वगैरह टच नहीं होते, जगह आपको बढ़िया मिल जाती है। इधर आपको जो है वाइपर के स्टॉक्स मिलते हैं, इधर आपको हेडलैम्प और टर्न सिग्नल्स के, और कोई ऑटोमेटिक हेडलैम्प जो है वो आपको यहाँ पर ऑफर नहीं किया गया। चलिए अब जरा हम यहाँ से स्विच होते हैं एक बार जरा गाड़ी से बाहर, इंजन कर देते हैं बंद और हम बात करेंगे 1.5 लीटर इस 4 सिलेंडर पेट्रोल इंजन के बारे में। नेचुरल एस्पिरेटेड है। आपको वैसे तो grand vitara में सीएनजी का भी ऑप्शन मिलता है, लेकिन सीएनजी में कोई रीगल मतलब ये डोमिनोन एडिशन वाली स्कीम्स नहीं है। ये इंजन आपके लिए जनरेट करता है अप्रॉक्सीमेटली 101 bhp और 136 न्यूटन मीटर ऑफ टॉर्क। अच्छे पावर फिगर्स हैं। फ्यूल इकोनॉमी भी 20 के आसपास की क्लेम्ड है जो कि बढ़िया है। सामने हुड पर भी आपको प्रॉपर इंसुलेशन मिलेगा। फायरवॉल के ऊपर भी थोड़ी बहुत कवरिंग्स आपको मिल जाती हैं। अंडर बॉडी में भी आपको यहाँ पर हीट रिडक्शन मटेरियल के साथ कुछ कवरिंग्स जो है वो देखने के लिए मिलेंगी प्रोटेक्शन के पर्पज से। चलिए इसे करिए क्लोज और यहाँ से आप एक बार चेकआउट करिए जरा grand vitara. गाड़ी बहुत बिकती है। अगर आप इसका कंपैरिजन किसी भी सेगमेंट की अदर एसयूवी के साथ करेंगे तो सेम प्राइस में आपको एयरबैग तो 6 मिल जाएंगे, लेकिन बाकी अगर आप देखेंगे तो फीचर्स में कटौती हो जाएगी। किसी में टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम नहीं आता, किसी में स्टीयरिंग में ज़्यादा इंडर्समेंट नहीं आते, किसी में हेडलैम्प्स जो है उसमें आपको फ़र्क दिखेगा। तो ये सारी चीज़ें वेरिएशंस रहती हैं। कहीं पर आपको क्वालिटी थोड़ी सी प्लास्टिक वगैरह की बेटर मिल जाएगी तो आपको फीचर्स के साथ कंप्रोमाइज़ करना पड़ेगा। कहीं पर आपको फीचर्स जहाँ पर मिल रहे हैं तो वहाँ पर आपको थोड़ा बहुत प्लास्टिक की क्वालिटी वगैरह के साथ, फिट एंड फिनिश के साथ वहाँ कंप्रोमाइज़ करना पड़ेगा। तो कान आप ऐसे पकड़िए या ऐसे पकड़िए, ले देकर बात वही आ जाती है। कुल मिलाकर अपनी पर्सनल चॉइस हो जाती है कि बंदे को क्या चीज़ पसंद है। परफेक्शन पसंद है तो बिल्कुल एकदम परफेक्ट गाड़ी पकड़ना पसंद करता है, जहां पर एक एक चीज़ उसे बिल्कुल मस्त मिल जाए। और अगर थोड़ा बहुत वो कंप्रोमाइज़ करना जानता है, उसको लगता है कि यार मैं एक ऐसी गाड़ी लूँ जो बाद में मुझे अच्छी रीसेल वैल्यू दे, मेरी पॉकेट के ऊपर भारी ना पड़े, ईजिली मैं उसकी सर्विस करवा पाऊँ, ईजिली मैं उस गाड़ी को निकाल पाऊँ, मुझे सोचना ना पड़े कि वो गाड़ी फ्यूल इकोनॉमी नहीं देती या अगर कोई पार्ट्स डैमेज हो रहा तो मिल नहीं रहा है, तो उन सब पचड़ों से तो आपको डेफिनेटली grand vitara बाहर ले जाती है, वो भी कंप्लीटली।
यहाँ पर जो आप डेल्टा देख रहे हैं, एयरबैग इस गाड़ी में दो ही आते हैं, चारों व्हील में डिस्क ब्रेक आते हैं, कैमरा आ जाता है, पार्किंग सेंसर्स प्रॉपर पीछे आपको चार मिलते हैं, ABS, EBD, electronic stability control, hill assist, ऐसे सारे सेफ्टी फीचर्स ये गाड़ी भी आपको ऑफर करती है। बाकी आपको गाड़ी कैसी लगी मुझे एक बार कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और अगर आप में से कोई ऐसा व्यूअर है जिसके पास ऑलरेडी grand vitara हो या फैमिली में फ्रेंड्स के पास हो और उसने grand vitara को अच्छा खासा चलाया हो, एक्सपीरियंस किया हो, तो आपका इस गाड़ी के साथ एक्सपीरियंस कैसा रहा मुझे ज़रूर बताना। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करने में कोई कंजूसी नहीं। इस काम में कंजूसी करना अच्छी बात है भी नहीं। बहुत जल्दी आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।